Hey guys, welcome to my channel Chillin Gusto. First of all, आप सभी को happy teachers day if you are watching it on fifth of September. Otherwise अपने टीचर्स को प्रणाम करें और वीडियो की ओर बढ़ें। तो इस वीडियो में हम 10 idiom सीखेंगे टीचिंग से रिलेटेड। ओके, दूसरों को नॉलेज और उनके लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करने का मौका सबको नहीं मिलता, पर बात ऐसी है कि कोई भी शिक्षक हो सकता है। टीचर होने के लिए बस टीचर होना ज़रूरी नहीं। खैर, यदि मैं टीचर पर स्पीच देने लगी ना तो चार पाँच घंटे तो यूँ ही बीत जाने हैं। So without further ado let's get started. तो पहला idiom, you can't teach an old dog new tricks. Meaning it is very difficult to teach someone new skills और to change someone's habit और कैरेक्टर। मतलब एक पुराने कुत्ते को नई तरकीब सिखाने को एक बहुत ही मुश्किल काम जाना जाता है। उन्हें कोई तरकीब सिखाने की बात तो दूर, जैसे जैसे कुत्ते बड़े होते जाते हैं उन्हें कुछ भी सिखाना और मुश्किल होता जाता है। अगर हम ह्यूमन बींग्स पर लागू करें ना यही चीज़, तो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। और यह तो और मुश्किल तब हो जाता है जब कोई पूरे जीवन बुरी आदतें सीख रखा है, तो उसे बदलना तो बहुत ही मुश्किल है। Take a look at the example. Hi Kriti, how are you? Hi Rita, I'm a little frustrated. I have been at my grandma's house all afternoon trying to show her how to use her computer. ये अपनी दादी माँ को कंप्यूटर चलाना सिखा रही थी, बट बिल्कुल फ्रस्ट्रेट हो चुकी है। Oh God, I bet that was fun. Fun हुआ होगा तुम्हारे लिए तो। Not at all. She just doesn't understand technology. And I, the worst part is she didn't even say thank you. It was very frustrating. बिल्कुल फ्रस्ट्रेट हो चुकी है क्योंकि उसकी दादी को टेक्नोलॉजी तो दूर, thank you बोलना नहीं आया। फॉरगेट it. ये कहती है, well I guess you can't teach an old dog new tricks. Okay, तो I hope clear हो गया होगा, बट स्टिल एक वार्निंग है, बी केयरफुल कि आप किसी व्यक्ति को डिस्क्राइब कर रहे हैं तो उसके सामने ऐसे यूज़ ना करें, थोड़ा ऑफेंसिव हो सकता है। आप उन्हें भाई बूढ़ा कह रहे हो तो उन्हें बुरा तो लगेगा ना। Another idiom, don't teach your grandmother to suck eggs. Meaning, don't give advice to someone about a subject that they already know more about than you. हाँ, थोड़ा स्ट्रेंज लग रहा है, ये idiom कहाँ से आया, इसका इन रियल कोई आंसर नहीं है। और हाँ, इसका एग्स के साथ तो कोई वास्ता ही नहीं है, लेकिन फिर भी ये एग्जिस्ट करता है। आज इसका मीनिंग ये हो सकता है कि आपको किसी ऐसे इंसान को नहीं सिखाना चाहिए जिसे वास्तव में आपसे थोड़ी ज़्यादा ही नॉलेज है, क्योंकि आ, हो सकता है वो आपसे कुछ ज़्यादा ही बेहतर जानते होंगे। The idea is that your grandma knows how to suck eggs. उन्हें क्या करना है और कैसे करना है ये बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। I know it's weird, but this can be a good phrase to get rid of tension and make people laugh. Let's take an example.
Nishu, okay Jake, now I'll show you how to pose like a model. Jake, Nishu, I know how to pose. Don't teach your grandmother to suck eggs. इसे पोज करना आता है, इसे कहती है कि मुझे सिखाने की ज़रूरत नहीं है। Again it makes no sense, but it is a fun phrase to use in a frustrating situation. Another idiom, that will teach them. Meaning, used to say that a person should avoid doing something bad in the future thanks to the experience of the effects of their action. या बदला लेने या किसी व्यक्ति को कह सकते हैं जिस जिसने अतीत में कुछ बुरा किया हो। आमतौर पर भले ही हम ऐसी संस्कृति में रहते हैं जहाँ हमें सिखाया जाता है ना कि बुरे लोगों के साथ बुरा ना करे, उन्हें माफ़ कर दे, पर भैया हम तो इंसान हैं ना। अब इन संस्कृति बहन को कौन सिखाए कि हम इंसानों को रिवेंज मिल जाए तो उससे बड़ा सुकून कहीं नहीं है। इमेजिन किसी ने आपको स्कूल में धमकाया है और अब आप स्कूल में थे तो आपको कभी उनसे बदला लेने का मौका नहीं मिला ना। Imagine that two years later वही बदमाश कुछ बुरा करता है और मुसीबत में पड़ जाता है, तो you could say that will teach him. Take a look at the dialogue. Ramesh, hey Tony, did you see that uh, toy shop is closing down? Tony, yeah, I did. I used to know the owner of that, that shop. ये उस शॉप ओनर को जानता है जिसकी शॉप बंद होने वाली है। तो रमेश पूछता है, how come? I bought a toy from him for my son and it broke. I went to ask for a refund but he refused. भाई इसके बेटे से के लिए इसने टॉय खरीदी थी और वो टूट गया, तो रिफ़ंड के लिए जाता है तो रिफ़ंड नहीं देता है उसे। तो रमेश कहता है, oh okay, no wonder his shop is closing then. Tony, yeah exactly, that will teach him anyway. बदला लेने से पहले आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस, अगर, अगर टोनी ने रमेश से कहा I hope उसकी दुकान बंद हो जाए, that will teach him. ऐसे भी आप यूज़ कर सकते हो। Another idiom, those who can do do, those who can't teach. Meaning, who are especially skilled in a certain field or area will be able to pursue a career, while those who are less skilled will end up teaching about it instead. This is a very famous phrase for teachers everywhere, but personally I think not for the right reasons. इस phrase का मतलब है कि किसी, अ, टीचर्स, किसी टीचर ने इस प्रोफेशन में आने का कब सोचा? तब सोचा जब उन्हें समझ आ गया कि वो किसी और प्रोफेशन में जाने लायक नहीं है। I know it's very rude अगर आपने इसके बारे में सोचा तो। Teacher generally do a good job and provide a service that many other people do not. Sharing a knowledge is so important and to be able to teach is an invaluable skill. I'm sure you all agree. Forget it, अब ये idiom है तो है, जानना भी तो ज़रूरी है। Let's look at the example.
Karan, so Preeti, what do you do for a living? Well, I am trying to be a writer, but I am a teacher at the moment. Presently वो एक टीचर है बट वो राइटर बनना चाहती है। तो करण कहता है, well you know what they say, those who can do, those who can't teach. अब इसे बुरा तो लगेगा ना। I actually find that very offensive. Karan, oh I am sorry, I am only joking. As with many idioms, be careful when you use this. Try not to say it in front of teachers if you choose to say it at all. ठीक है, टीचर्स के सामने यूज़ मत करिएगा। Another idiom, tricks of the trade, meaning clever method used by people who are experienced in a particular type of work or activity. This is a fun phrase. Tricks of the trade वो इन्फॉर्मेशन है जो लोग अपने जीवन को आसान बनाने के लिए एक्सपीरियंस के साथ सीखते हैं, या जो भी व्यापार में, अ, उसने समय लगाकर सीखा जाता है। ठीक है, you can say that the tricks of the trade help you to cut corners और save time on things that would usually take a long time. Try to think of some tricks of the trade in your job. एक एग्जाम्पल हो सकता है जब शेफ़ अपने सर्विंग टाइम से पहले बहुत सारा खाना बना लेते हैं, ठीक है, इससे उन्हें ना समय बचाने में थोड़ी मदद मिल जाती है और हेक्टिक सिचुएशन जैसे ज़्यादा कस्टमर्स आ गए या ठीक है, तो उन्हें टाइम बचाने में थोड़ी सी मदद मिल जाएगी। Take a look at the example. Diya, hey Riya, I see that you have prepared lots of tomato sauce for tonight. Riya, it's one of the tricks of the trade Diya. Tomato pasta is our best seller, so I want to be ready. ठीक है, टोमेटो पास्ता जो है वहाँ ज़्यादा बिकता है, उसके रेस्टोरेंट या जो भी है उसका वहाँ से ज़्यादा बिकता है, तो उसने पहले से ही सॉस बहुत सारे बना रखे हैं, ठीक है, ताकि मदद मिल जाए उसे। Riya, ah, I see that makes sense, you are using your experience well. Riya, thanks Diya. Another idiom, to teach someone a lesson. Um, this is very similar to that will teach them more revenge. ठीक है, meaning if you say that you are going to teach someone a lesson, you mean that you are going to punish them for something that they have done so that they do not do it again. Imagine वो टाइम जब आप किसी से नाराज़ हो गए थे और आप पेशेंस खो रहे थे। आप यह सोचने लगे थे कि आप उस व्यक्ति के पास जाएंगे और या तो उन पर चिल्लाएंगे या उन्हें महसूस कराने में मदद करेंगे कि उनका जो व्यवहार था ना वो सही नहीं था। This is what it means to teach someone a lesson. For example, Babita, Nia, did you hear what Tim said about your new car? Nia, no, what did he say?
He said that it looks stupid and that you are just trying to get attention. Oh, is that right? Yeah, I was really surprised. I'm going to teach him a lesson about respect. You don't talk about it people like that. अब ये तो उसे सबक सिखाने चली, हम अगले idiom की तरफ बढ़ देते हैं। You can lead a horse to water, but you can't make him drink. Meaning, you can provide someone with a nice opportunity, but you can't make them take it if they don't want to. ये ठीक वैसा ही है जैसा लिखा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि कब और कहाँ इस idiom का यूज़ करें। इमेजिन आपके पास एक घोड़ा है जो रेगिस्तान में है, ठीक है, उसके पास लंबे समय से पानी नहीं है और वो बहुत प्यासा है, उसे पानी चाहिए, तो आप उसे किसी पास वाले नदी के पास ले जाते हैं, ठीक है, पानी पिलाने के लिए। अब आप पानी के पास तो ले जा चुके हो, लेकिन वो पानी नहीं पी रहा है, तो आप क्या करोगे? आपका काम था उसे पानी तक ले जाना, आप उसे पानी पिला नहीं सकते हो। Now taking into realistic situation including teaching, आप लोगों को दिखा सकते हैं कि चीज़ों को कैसे करना है और सही क्या है, लेकिन अगर वे नहीं चाहते हैं तो आप उन्हें बदल नहीं सकते और कुछ कर भी नहीं सकते। रियल लाइफ में एक एग्जाम्पल होगा, यदि आपका कोई फ्रेंड है जो पढ़ाई नहीं करता, आप हर दिन उसे सिखाने की कोशिश करते हो भाई पढ़ लो, पर उसे पढ़ाई करने में बिल्कुल इंटरेस्ट ही नहीं है, तो अब आप उसे पढ़ा थोड़ी सकते हो, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। Graham, Lisa, I have tried and tried, but I still cannot get Chris to study. He's going to fail. Lisa, I know Graham, I have tried too. दोनों क्रिस को पढ़ाने के लिए मजबूर हैं, मतलब रेडी हैं, बट फिर भी पढ़ा नहीं पा रहे उसे। Graham, I have written notes for him. I have offered to give him worksheets to improve, and I have even offered to study with him. He just won't do it. Lisa, well, you have done everything you can, Graham. Sometimes it's not possible to change somebody like Chris. You can lead a horse to water, but you can't make him drink. ठीक है, this is a really cool phrase and sounds very sophisticated when you use them correctly. Another idiom, do as I say, not as I do, meaning model yourself after my instructions, not my actions. This is, this one is straight for the, from the parents handbook. माता पिता ना अपने बच्चों के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण टीचर होते हैं, लेकिन यह सुनिश्चित करना मुश्किल हो सकता है कि उन्हें हर दिन सही व्यवहार दिखाया जाए। बच्चे होशियार होते हैं भाई, माता पिता द्वारा की जाने वाली छोटी छोटी गलतियों पर नज़र रखते हैं, ठीक है। ऐसे में अगर पेरेंट्स अपने बच्चों को चिल्लाने लगे, ठीक है, पहले तो वो कहते हैं कि भाई बेटा शांति से बात करो, चिल्लाओ मत, और यदि वो किसी टाइम चिल्लाने लगे बच्चे पे तो बच्चे एक मौका नहीं छोड़ेंगे ये कहने के लिए कि आपने तो मुझे सिखाया था कि चिल्लाना नहीं चाहिए और आप खुद मुझ पर चिल्ला रहे हैं। It's difficult to come back from such a clear accusation. Um, this is where the phrase becomes useful, where the parents tell the child to do what they say and not to copy their own behavior. For example, Jaya, Varun, what have I told you about eating chocolate before you eat breakfast? Varun, you told me that I shouldn't eat it, but I was really hungry. Jaya, if you eat chocolate now, then you won't want to eat breakfast. Chocolate खाने से मना कर रही है ब्रेकफास्ट खाने से पहले। तो वरुण क्या कहता है, I saw you eating chocolate before breakfast yesterday. Why do you get to do it but I don't? अब आप कर सकते हो, मैं क्यों नहीं कर सकता? तो उसकी माँ कहती है, now Varun, do as I say, not as I do. जैसा मैं बोलती हूँ वैसा करो, जैसा मैं करती हूँ वो देखने की ज़रूरत नहीं है। Another idiom, to set a good example, meaning to behave in a way that other people should copy. Teachers और पेरेंट्स की ये ज़िम्मेदारी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चे को एक अच्छा उदाहरण मिले, ठीक है ना, और कुछ उन्हें अच्छा सिखाया जाए। या पिछले idiom का जस्ट उल्टा है, इसका मतलब है कि वास्तव में वही करना है आपको जो आप सामने वाले को सिखाना चाहते हैं। Example, Sita, mom, dad told me that I can't have chocolates before dinner. Mitali, yes that's right, you are not allowed to have chocolates before you eat your dinner. What's the problem? Sita, well, I saw him eating chocolates after dinner, before dinner, sorry. It's not fair that he can do it but I can't. Mitali, Johnny, is that true? अब इसके पापा जो हैं इसे सिखाते कि भाई ठीक है तुम डिनर के पहले चॉकलेट मत खाओ, बट खुद वो चॉकलेट खाते हुए पकड़ा गए, तो अब ये मम्मी से कंप्लेन कर रही है। तो जॉनी भी अग्री करता है, yes but I am allowed, I make rules, मैं रूल्स बनाता हूँ, मैं अलाउड हूँ। तो अब इसकी माँ कहती है, come on Johnny, you have to set a good example to your daughter, no chocolates before dinner. Let's move on to the last idiom of the day, take it from me, meaning that what I say is true because I know or have experienced it. ये आप क्यों बोल रहे हो और आप जानते हो ये सच है क्योंकि आपने एक्सपीरियंस किया है ना, इसलिए आप कह रहे हो। This is a good expression to show expertise about a certain subject और स्पीक विथ अथॉरिटी। आप इसका इस्तेमाल अनुभव से बोल रहे हो, है ना। अन्य लोगों को आप चाहते हो कि आपके अतीत से वो सीखे, इसलिए आप हेल्प करना चाहते हो, इसलिए आप बता रहे हो।
This is a good phrase for a teacher because they can make a personal connection with their students. You can use this to speak confidently about a subject you understand properly. Let's look at the example. Teacher, Nia, why are you late again? Nia, I woke up late, ma'am, so I missed the bus. Teacher, well, do you go to bed early? Nia, no, I hate sleeping. I prefer staying up late and watching television. Teacher, well, yes, we all would like to stay up late all the time. Take it from me, I used to be like you, but I realize now how important sleep is for my development. अब ये अपनी स्टूडेंट निया को सिखाना चाह रही है कि पहले वो भी इसकी तरह ही लेट से उठा करती थी, बट अब एक्सपीरियंस के साथ उसे सिखा रही है और कह रही है कि स्लीप कितना इम्पॉर्टेंट है डेवलपमेंट के लिए। तो बेचारी निया भी अब सीख गई। I understand, I try to go to bed early from now. So that was it for today. I hope these phrases have helped you to talk more about teaching. Even if you are not a teacher by profession, it's so important to remember that everyone is teaching someone or the other, and you may not <laughs> even realize sometimes. Okay, just do your best, okay, and, uh, set a good example that pe-, can, people can learn from, and things will be fine. Subscribe to my channel Chillin Gusto, press the bell icon, and don't forget to like and share. Thank you.